एरवाई एरवाई चलो चलो कहानी सुनने चले। सब तैयार? एक दो तीन।
माँ ने स्कूल के डिब्बे में जो खाना रखा है वो समीरा को पसंद नहीं है। उसके पशु पक्षी मित्र उसे अपना खाना खाने की दावत देते हैं। बोलो, सुनते हैं समीरा के खाने की चटपटी कहानी। कहानी का शीर्षक है, ये भी कोई खाना है? लेखिका Bharati Jagannathan, चित्र बनाए हैं Preeti Krishnamurthy और Hindi में अनुवाद किया है Ritu Singh. ये Pratham Books प्रकाशन की पेशकश है। समीरा ने अपना टिफिन का डिब्बा खोलते ही मुंह बनाया, भला पराठे और बैंगन की सब्जी भी कोई खाता है? मैं तो ना खाऊं। जोर से डिब्बा बंद करके वो स्कूल के बरामदे में चली गई। पिछले हफ्ते अम्मा ने उसे नूडल दिए थे। नूडल तो केंचुए जैसे लगते हैं। घर वापस जाकर समीरा बुनबुनाई थी। अगले दिन अम्मा ने मूंगफली मटर वाला उपमा बनाया था। समीरा ने सिर्फ मूंगफली चुनकर खा ली थी। इडली खाओगी? अम्मा ने पूछा था। खेलने के लिए अच्छी रहेगी, पर मैं खाऊंगी नहीं, समीरा ने कहा था। और आज पराठे और बैंगन की सब्जी थी। दीवार के साथ साथ चींटियों की फौज चली जा रही थी। उन्होंने पूछा, समीरा, सब बच्चे खाना खा रहे हैं, तुम क्यों नहीं? समीरा ने कहा, मुझे ना पराठे पसंद है ना सब्जियां, मैं खाना नहीं खाऊंगी। ठीक कहा, भला सब्जियां भी कोई खाता है? चींटियों ने उसकी बात में हाँ मिलाई। वे बड़ी सावधानी से एक तिलचट्टा ले जा रही थी। उन्होंने उसका एक पंख अलग करके समीरा को दे दिया। ये खाकर देखो, बहुत स्वादिष्ट है। छी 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 छी, मुझे नहीं खाना गंदा सड़ा तिलचट्टा। ये कहते हुए समीरा बगीचे की ओर दौड़ गई। वहां रंग बिरंगे फूल खिले थे। तितलियां एक से दूसरे फूल पर मंडरा रही थी। संतरी रंग और काली सफेद धारियों वाली एक सुंदर तितली ने पूछा, अरे समीरा, क्या हुआ? सब बच्चे खाना खा रहे हैं, तुम क्यों नहीं? समीरा ने जवाब दिया, मुझे ना पराठे पसंद है ना सब्जियां, मैं खाना नहीं खाऊंगी। ठीक कहा, भला सब्जियां भी कोई खाता है? तितलियों ने उसकी बात में हाँ मिलाई। क्यों ना हमारी तरह फूलों का रस पी लो, बहुत मीठा है।
समीरा ने एक फूल के बीच में अपनी जीभ डाली, किंतु उसे कुछ ना मिला। मुझे नहीं चाहिए रस फस, तुम मुझे बुद्धू बनाना चाहती हो। ये कहते हुए समीरा मैदान की तरफ़ दौड़ी, जहाँ एक विशाल पीपल का पेड़ था। उस पर एक कौवा बैठा था। कौवे ने आवाज़ दी,
काव काव। अरे समीरा, सब बच्चे खाना खा रहे हैं, तुम क्यों नहीं खाती?
समीरा ने फिर वही जवाब दिया, मुझे ना पराठे पसंद है ना सब्ज़ियाँ, मैं खाना नहीं खाऊँगी।
ठीक कहा, भला सब्ज़ियाँ भी कोई खाता है? खाओ खाओ।
कौवे ने उसकी बात में हाँ मिलाई
ये लो, मैं तुम्हें एक अच्छी चीज़ देता हूँ।
और उसने एक आधा खाया हुआ चूहा समीरा के लिए नीचे फेंक दिया। छी छी छी, कितना गंदा है, अपना चूहा तुम ही रखो, छी। चिल्लाती हुई समीरा वहाँ से दौड़ गई। वो एक दीवार के साथ खड़ी हो गई। वही कुछ गौरैया बैठी थी। वे बोली, अरे समीरा, सब बच्चे खाना खा रहे हैं, तुम क्यों नहीं? समीरा ने कहा, मुझे ना पराठे पसंद है ना सब्ज़ियाँ, मैं खाना नहीं खाऊँगी। ठीक कहा, भला सब्ज़ियाँ भी कोई खाता है? गौरैया ने उसकी बात में हाँ मिला दी। लो, बाजरे के दाने बड़े कुरकुरे और पौष्टिक है। समीरा ने एक दाना चबाया और मुँह बनाया, ये तो बहुत सख्त है और मेरे लिए बहुत थोड़े। एक नरम दिल गौरिया ने पूछा, तुम्हें रस भरे केंचुए लाकर दूँ? जरा ठहरो। ना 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 ना, मुझे नहीं चाहिए केंचुए। ये कहते हुए समीरा वहाँ से भाग खड़ी हुई। वो स्कूल के फाटक के पास पहुँची। फाटक के बाहर एक गाय आराम से चारा चर रही थी। समीरा को देखते ही बोली,
हमा। अरे समीरा, सब बच्चे खाना खा रहे हैं, तुम क्यों नहीं?
समीरा ने जवाब दिया, मुझे ना पराठे पसंद है ना बैंगन की सब्ज़ी, मैं खाना नहीं खाऊँगी।
ठीक है, पके हुए बैंगन तो एकदम बेकार होते हैं। मैं तुम्हारे लिए घास तोड़ती हूँ, बारिश के बाद तो बहुत मीठी होती है। वो जो तुम्हारे पास गुड़हल की झाड़ी है उसके साथ खाओ, मज़ा आ जाएगा। कितनी खुशकिस्मत हो समीरा, काश मैं फाटक के अंदर आ सकती। हमा।
समीरा ने तंग आकर कहा, मुझे कोई घास वास झाड़ी वाड़ी नहीं खानी। ये तो अच्छा है कि फाटक बंद है। गुड़हल के फूल तो बहुत सुंदर होते हैं। मैं नहीं चाहती कि तुम उन्हें खाओ। ये कहकर समीरा दौड़ती हुई अपनी कक्षा में वापस पहुँची। उसने झट से अपना डिब्बा खोला। होए होए, मेरे पराठे और बैंगन कितने अच्छे हैं। ये सोचकर जल्दी से खाना खाने लगी।
आ, कहानी खत्म, मुझे और एक सुननी है, उसके बाद और एक। अच्छा अच्छा, आपको भी सुननी है ना और कहानियाँ? तो चलो मेरे साथ www.booksthatspeak.com पर। एरवाई एरवाई।